राजस्थान विधानसभा चुनाव का परिणाम आए सात दिन का समय बीत चुका है, लेकिन पूर्ण बहुमत हासिल करने वाली भारतीय जनता पार्टी अभी तक नए मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान नहीं कर पाई है। सीएम फेस डिसाइड करने के लिए पार्टी हाईकमान की तरफ से तीन पर्यवेक्षक तो बना दिए हैं, लेकिन वे नवनिर्वाचित विधायकों से बैठक करने कब जयपुर आएंगे, इसका खुलासा नहीं किया जा रहा है। ऐसे में प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे एक्टिव हो गई हैं और रविवार सुबह से ही वे अपने आवास पर बीजेपी विधायकों से मुलाकात कर रही हैं। विधायक दल की बैठक से पहले राजे का यूं बीजेपी विधायकों से मिलना राजस्थान की सियासत में नई चर्चा छेड़ रहा है। राजस्थान के राजनीतिक गलियारों में इन मुलाकातों के कई सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। जानकारों की माने तो वसुंधरा राजे सुबह से करीब एक दर्जन से अधिक विधायकों से अपने आवास पर मुलाकात कर चुकी हैं। मुलाकात करने वाले विधायकों में अजय सिंह किलक, बाबू सिंह राठौर, अंशुमान भाटी समेत कई विधायक और नेताओं के नाम शामिल हैं। कहा जा रहा है कि कुछ विधायकों के साथ अभी भी मंत्रणा हो रही है। राजे के इस एक्शन को लोग 24 घंटे पहले दिए गए कांग्रेस नेता Ashok Gehlot के बयान से जोड़कर देखने लगे हैं। चुनाव में हार की समीक्षा करने के लिए दिल्ली में आयोजित कांग्रेस की बड़ी बैठक में शामिल होने के लिए जयपुर से रवाना होते वक्त राजस्थान के कार्यवाहक CM Ashok Gehlot ने कहा था कि अगर कांग्रेस चुनाव जीतती और CM का नाम अनाउंस करने में देरी करती तो बीजेपी हम पर अंदरूनी झगड़ा होने और आपसी कलह होने का आरोप लगाती। अब मैं पूछता हूं कि सात दिन हो गए हैं, आप नए CM का नाम ऐलान क्यों नहीं कर पा रहे हैं? आखिर ऐसी क्या मजबूरी है? इस देरी के लिए आप क्या वजह बताएंगे? आप जल्द कोई फैसला लें, क्योंकि नए CM को जो काम करने होते हैं वो अभी कार्यवाहक CM होने के नाते मुझे करने पड़ रहे हैं। हालांकि बीजेपी ने Ashok Gehlot के बयान पर पलटवार करते हुए कहा था कि कांग्रेस में भी CM का चेहरा चुनने में पंद्रह दिन का समय लगा था।